नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। इस समय देश में देश को दो हिस्सों में बांटने की पूरी पूरी साजिश रची जा रही है। आप Agniveer के पक्ष में हैं या Agniveer के विपक्ष में हैं? आप देश की तस्वीर उठा के देखिए, बड़े पैमाने पर जो वीर हैं वह अग्नि से जूझ रहे हैं। बहुत ही खतरनाक किस्म का रायता Modi सरकार ने पूरे देश भर में Agniveer योजना के तहत फैला दिया है। और मजे की बात है कि जो लोग Agniveer पर ज्ञान देने पर उतारू हैं, वे सब, सब के सब, चाहे उसमें केंद्रीय मंत्री हों या फिर भाजपा के महासचिव, वे सब यह मान के चल रहे हैं कि जो देश का नौजवान है वह बेवकूफ है और उसे ये लोग बताएंगे, समझाएंगे कि उनके भविष्य के लिए अच्छा क्या है, बुरा क्या है, और वह मान जाएगा। और तकरीबन साम दाम दंड भेद पर उतरी हुई Modi सरकार देश के नौजवानों के खिलाफ कमर कस के खड़ी हुई है। कहीं से भी कोई सुनवाई नहीं है। और शायद यह जो Agniveer है, यह भारतीय लोकतंत्र के लिए बहुत गंभीर अग्नि परीक्षा का क्षण पैदा कर रहा है। अब आप देखिए, एक तरफ देश के प्रधानमंत्री narendra modi देश की राजधानी में एक सड़क का उद्घाटन करते हुए, कचरा बूनते हुए अपना फोटो शूट करवाते नजर आते हैं, तो कभी अपनी मां को जन्मदिन पर बधाई देने के लिए कैमरामैन से कहते हैं कि तुम पहले जाकर लेंस सेट कर लो, फिर मैं कार से उतरूंगा, यानी फोटोशूट। यह सब करने का प्रधानमंत्री narendra modi के पास समय है, लेकिन देश में लाखों की संख्या में जो नौजवान सड़कों पे उतरे हुए हैं, उन्हें एड्रेस करने का, उनकी चिंताओं पर बात करने का समय प्रधानमंत्री narendra modi के पास नहीं है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ उनके केंद्रीय मंत्री कृष्ण रेड्डी Agniveer पे जो कमेंट करते हैं, जो एक्सप्लेन करते हैं कि उसका कितना इस्तेमाल किया जा सकता है, वह शायद देश के नौजवानों के ऊपर सबसे बड़ा मजाक है। जो लोग सेना में भर्ती करने के लिए सालों साल मेहनत करते हैं, दौड़ते हैं, अपनी बॉडी बनाते हैं, मेहनत करते हैं, स्टेमिना करते हैं, वे सब कृष्ण रेड्डी जी, Modi सरकार जी, इलेक्ट्रीशियन, ड्राइवर, वॉशरमैन, नाई बनने के लिए स्किल ट्रेनिंग के लिए नहीं करते, जो कि आपके मंत्री बताते हैं सामने सामने मीडिया से सवाल जवाब के दौरान।
దీంట్లో రకరకాలుగా ఉంటాయండి. ఇందులో మిలిటరీలో కూడా డ్రైవర్స్ వేరే ఉంటారు, ఎలక్ట్రీషియన్స్ వేరే ఉంటారు, అందులో బట్టలు ఉతికే వాళ్ళు వేరే ఉంటారు, హెయిర్ కటింగ్ చేసే వాళ్ళు ఉంటారు. ఈ రకంగా వేల పోస్టులు ఉంటాయి. అందులో కొంతమంది అందులో కూడా ఉపయోగం వస్తుంది.
जिस तरह से जवाब दिया है उन्होंने, कृष्ण रेड्डी बताने की कोशिश कर रहे हैं भारतीय नौजवानों को कि आप चिंता ना करें, चार साल की तो आपकी ट्रेनिंग हो जाएगी, उसके बाद हम आपको कहीं धोबी बना देंगे, कहीं मिस्त्री बना देंगे और भी बहुत कुछ। बात यहीं रुकती नहीं है। अब आप दूसरी तरफ देखिए कि जो भाजपा के महासचिव हैं कैलाश विजयवर्गीय, जो तमाम तरह के बयानों के लिए लगातार चर्चा में रहते हैं, वह मीडिया के सामने बैठ के जिस दंभ के साथ कहते हैं कि भाजपा दफ्तर में अगर सिक्योरिटी के लिए जरूरत होगी तो वह Agniveer को प्राथमिकता देंगे।
मुझे अगर इस ऑफिस में BJP के ऑफिस में सिक्योरिटी रखना है तो मैं Agniveer को प्राथमिकता दूंगा।
अब कौन पूछेगा कैलाश जी से कि कैलाश जी, सिक्योरिटी गार्ड बनने के लिए, सिक्योरिटी एजेंसी भी चलाने के लिए देश का कोई भी नौजवान अपनी जिंदगी के चार साल, चार अहम साल क्यों जाया करेगा सेना में, क्यों मेहनत करेगा बॉर्डर पर, और भी न जाने उसे क्या-क्या करना पड़ेगा। लेकिन अब आप देखिए कि सरकारी तुरही बजाने के लिए सिर्फ मंत्री या संतरी ही नहीं, कॉरपोरेट भी लाइन में लग गया है। महिंद्रा महिंद्रा कहते हैं कि वह अग्निवीरों को नौकरी देने में प्राथमिकता देंगे। अब सवाल है, देश का नौजवान तो पूछेगा ना कि मिस्टर महिंद्रा, नौकरी देनी है आपको नौजवानों को, तो उसके लिए Agniveer का इंतजार क्यों, अभी तक क्यों नहीं दे दी, आज ही से देना शुरू कर दीजिए। और सबसे बड़े सवाल यह जो पूछा जाना चाहिए इस कॉरपोरेट लॉबी से कि चार साल तक देश का नौजवान जो सेना में जाकर सैनिक ट्रेनिंग लेकर आएगा, वह आपकी ऑटोमोबाइल कंपनी में क्या करेगा? दरअसल अगर आप नजर दौड़ाइए तो आपको दिखाई देगा कि सड़क पे जो नौजवान उतरे हुए हैं, उन्हें समझाने के लिए जो लोग तरह-तरह के तर्क गढ़ रहे हैं, वह इतने छिछले हैं, वह इतने बेबुनियाद हैं। मिसाल के तौर पर अब आप देखिए, जो भाजपा के बहुत तेज तर्रार नेता हैं, जो कर्नाटक में नफरत उगलने के लिए जाने जाते हैं, tejasvi surya, वह किस तरह से एक डिबेट में कहते हैं कि नौजवान को चार साल जेएनयू में बर्बाद करने से अच्छा है कि वह सेना में छोटा बड़ा कुछ भी काम कर ले।
Spending four years with the army is, is better than spending eight years in the JNU.
और यह कहते हुए वह भूल जाते हैं कि इसी जेएनयू से Modi सरकार के दो मंत्री आते हैं।
वित्त मंत्री आती हैं वहाँ से, विदेश मंत्री वहाँ से आते हैं। सवाल यह है कि यह जो तर्क है, इस तर्क के जरिए वह बताना चाह रहे हैं कि नौजवानों को पढ़ने लिखने से वास्ता नहीं रखना चाहिए, नौजवानों को यूनिवर्सिटी जाने से वास्ता नहीं रखना चाहिए। क्यों? क्योंकि हम सब जानते हैं बहुत लंबे समय से भाजपा, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल पूरे देश भर में नौजवानों को एक उन्मादी हिंसक भीड़ में तब्दील करने की पूरी की पूरी योजना बना रखी है, इंप्लीमेंट कर रही है, लोगों को उतार रखा है। और शायद जो Agniveer योजना लेकर आए हैं, इसका बहुत गहरा ताल्लुक, बहुत ज्यादा गहरा ताल्लुक इस उन्मादी भीड़ को हथियारबंद भीड़ में एक दूसरे ढंग के मिलिशिया में तब्दील करने के लिए हमारे आपके पैसों से इस मिलिशिया को तैयार करने की जो रणनीति है उसमें डालने की तैयारी है। दोस्तों, आपको भी शायद मेरी तरह ही इस बात का फक्र होगा कि जब देश में नौजवानों सहित बड़े पैमाने पर भारतीय नागरिकों को व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज के अंदर बंद करके अंधभक्त बनाने की जो ब्रिगेड तैयार हो रही है, वह सब कुछ जो प्रचार चल रहा है नफरत का, जो सब कुछ प्रचार चल रहा है कि जो भी सरकार कहे उसके पक्ष में लोगों के खिलाफ जंग छेड़ने पर जो भीड़ उतारू है, सारे माहौल को देखते हुए भी हमारे प्यारे देश में जो नौजवान हैं वह बहुत बड़े पैमाने पर अपने दिमाग को, अपने बैलेंस को, अपने विवेक को, अपने तर्क को सच और झूठ के बीच फर्क पाने वाले नौजवानों की तादाद इन तमाम यूनिवर्सिटीज की तुलना में बहुत बड़ी है। सड़क पर उतरने वाले एक-एक नौजवान से आप पूछिए, आप पाएँगे वह पूरी शांति से तर्क और आंकड़ों के साथ Modi सरकार से जवाब मांग रहा है।
ये प्रणाली भारत सरकार में लागू नहीं होनी चाहिए। भारत सरकार ने हमसे हमारे आगे हाथ जोड़ जोड़कर वन रैंक वन पेंशन के नाम पर वोट मांगा था और आज नो रैंक नो पेंशन का ड्रामा बनाकर हम युवाओं को बेरोजगारी में धकेल दिया है।
मैं इक्कीस साल का हूँ, पच्चीस छब्बीस साल का मैं निकल का आऊँगा, पच्चीस छब्बीस का निकल का मैंने ट्वेल्थ करा कि ग्रेजुएशन तो मैंने करी नहीं, army में ज्वाइन हो गया तो मैं ग्रेजुएशन आगे करूंगा, दो तीन साल की ग्रेजुएशन हो गई, ग्रेजुएशन करके मैं तीस साल का नौकरी कहाँ ढूंढूंगा?
यह जो सवाल आपको सुनाई दे रहे हैं इन नौजवानों के मुख से, दरअसल यह देश के भविष्य से जुड़े हुए सवाल हैं, जिनको आज जब Modi सरकार नजरअंदाज कर रही है तो मान के चलिए कि वह देश के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही है बहुत बड़े पैमाने पर। अब देखिए, यहाँ बहुत ध्यान से देखने और सुनने की जरूरत है। कुछ शब्द हैं जिन पर देश का भविष्य टिका हुआ है। Agniveer के पक्ष में जिस तरह से सरकार ने सेना की लीडरशिप को उतारा है, वह अभूतपूर्व है, वह बहुत खतरनाक है। पहली बार हुआ है कि देश के घरेलू मामले में जब देश के नौजवान सड़कों पर उतरे हुए हैं, तब सेना दखल देकर यह कह रही है, शर्तें लागू कर रही है। सेना की लीडरशिप बाकायदा मीडिया से मुखातिब होकर प्रेस रिलीज जारी करके सीधे सीधे कहती है, शर्त लगाती है कि Agniveer में उन लोगों की भर्ती नहीं होगी जिन लोगों की आंदोलन में भूमिका थी। वह यह कहती है कि आपको हलफनामा देना होगा कि आप विरोध प्रदर्शन में नहीं थे, आपने कोई तोड़फोड़ में हिस्सा नहीं ली।
आँख बंद करिए और पूछिए फौज का आपसे एक चीज कौन सी सबसे जरूरी है, बगैर उठाए बगैर सोचे आप बोलेंगे डिसिप्लिन। अगर हमारी डिसिप्लिन बुनियाद है तो कहाँ स्पेस है? There is no space, है ना। और मैंने शुरू में ही बोला, just simply no, no space, uh, for indiscipline. अब आपने मेरे को बोला कि उन लोगों को बुलाया जा रहा है, ये करा जा रहा है। See, it's a matter of, uh, क्या कहते हैं, लॉ एंड ऑर्डर। एंड जो जो बच्चे, मैं दोबारा दोहरा रहा हूं, जो जो बच्चे हैं उन सबको बोला गया कि kindly write a pledge, and write pledge मतलब this is part of the, uh, क्या कहते हैं, एनरोलमेंट फॉर्म, कि मैं किसी पुलिस या ये आर्सन इसके अंदर नहीं जुड़ा हूं। उसके साथ उसका पुलिस वेरिफिकेशन होगा ही होगा। अगर ना जाने किसी वजह से एफआईआर लॉन्च उसके ऊपर लॉन्च हुआ तो वो नहीं आ सकता। It is simple.
सवाल यह है कि यह जिस तरह से शर्त सेना लगा रही है, जिस तरह से Modi सरकार ने सेना की लीडरशिप को आगे किया है और उसके पक्ष में जो कॉरपोरेट मीडिया है वह उतरा हुआ है, वह अपने डिस्कशन में लोगों से पूछ रहा है कि अरे भाई, आप अभी तक तो Modi सरकार की आलोचना करते थे, कम से कम यह तो सुनिए कि आप सेना का भी विरोध करेंगे, सेना के लीडर्स का विरोध करेंगे। मानो एक दूसरे ढंग से राजनीति का सेना की लीडरशिप के साथ गठजोड़ किया जा रहा है और यह बताने की कोशिश हो रही है कि भारत में आने वाले दिनों में सेना बहुत एक्टिव रोल अदा करने वाली है सिविलियन मामलों में, और यह किसी भी लोकतंत्र के लिए खतरनाक है। क्या भारतीय सेना, भारतीय सेना की लीडरशिप यह बताने की कोशिश कर रही है कि जो नौजवान सड़कों पर उतरे हैं यह शत्रु तत्व हैं? क्या हमारी सेना हमारे ही नागरिकों के खिलाफ एक संदेह का माहौल बनाने की कोशिश कर रही है और जो हमारी पॉलिटिकल पावर है, जो Modi सरकार है, वह यह सब कुछ अपने नेतृत्व में होने दे रही है। जिस तरह से सेना नागरिक मामलों में दखल दे रही है, राजनीतिक सत्ता जिस तरह से बैकफुट पे जाकर यह सब होने दे रही है, उससे जो खतरा है वह बहुत जाहिर खतरा है, कोई छुपा हुआ खतरा नहीं है, क्योंकि हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि इससे पहले भी सेना की तरफ से इस तरह के बयान आए थे कि देश के भीतर जो देश के खिलाफ काम करने वाले लोग हैं उनको चिन्हित करने की जरूरत है। यानी यह सारा का सारा जो पूरा घटनाक्रम है, इसमें बड़े पैमाने पर सिर्फ सेना के स्वरूप को ही बदलने की बात नहीं है, सिर्फ ठेके पर ही छियालीस हजार सैनिकों की भर्ती की बात नहीं है। यह बात बहुत बड़े पैमाने पर यह भी हो रही है कि आखिर यह जो इतने बड़े पैमाने पे लोग जाएँगे, यह चार साल बाद क्या करेंगे, इन्हें किधर खपाया जाएगा। इस पर निगाह, बहुत पैनी निगाह तमाम लोगों को बनाई रखनी बहुत जरूरी है। आइए दोस्तों, थोड़ी पड़ताल करते हैं आंकड़ों के जरिए कि Agniveer के इर्द गिर्द जो रोजाना नए-नए दावे किए जा रहे हैं केंद्र सरकार की तरफ से, उनकी दरअसल हकीकत क्या होगी। अब देखिए, केंद्र सरकार ने यह घोषणा की कि central armed police forces, ministry of defence, defence public sector enterprises में Agniveer को दस फीसदी कोटा दिया जाएगा, टेन परसेंट। लेकिन मिस्टर पीएम, ex-servicemen को जो कोटा दिया हुआ है आपने अभी तक, जो केंद्र सरकार की नौकरियों में, राज्य सरकार की नौकरियों में उन्हें कोटा मिला हुआ है, उन कोटों की तो आपको याद ही नहीं है। वहाँ पर इतने बड़े पैमाने पर जो पद खाली हुए हैं, जिनकी भर्ती ही नहीं हुई है, उनका क्या? फिर कैसे देश का नौजवान यह भरोसा करे कि आप जो टेन परसेंट कोटा देने की बात कर रहे हैं उन पर कुछ होगा भी? क्योंकि जो सरकारी आंकड़े हैं वह बता रहे हैं कि ग्रुप सी और ग्रुप डी में बड़े पैमाने पर पद खाली हैं। ग्रुप सी में टेन परसेंट, ग्रुप डी में twenty percent post ex serviceman यानी सेना से रिटायर हुए लोगों को नौकरी दी जानी थी। अब देखिए, ग्रुप सी में सिर्फ तेरह हजार नौ सौ छिहत्तर ex-servicemen को नौकरी मिली है। ग्रुप डी में सिर्फ आठ हजार छह सौ बयालीस लोगों को नौकरी मिली है। यानी अगर आंकड़ों के हिसाब से देखें तो ग्रुप सी में सिर्फ 1.29 परसेंट और ग्रुप डी में सिर्फ 2.66 फीसदी केंद्र सरकार के जो 77 विभाग हैं उनमें से 34 विभागों में यह आलम है। और यह आंकड़ा है डायरेक्टरेट जनरल रीसेटलमेंट का, डीजीआर का। तो सवाल यह है सरकार से, जो देश के नागरिक पूछ रहे हैं, जो देश का नौजवान पूछ रहा है, जो देश का भविष्य पूछ रहा है कि जब आप जो 10 परसेंट और 20 परसेंट का कोटा है वही नहीं भर पा रहे हैं, तब चार साल बाद जो कोटा देने की बात है उस पर कौन विश्वास करेगा? क्योंकि यहां छात्र यह नहीं भूले हैं कि 2014 में जब आप आए थे सरकार में, तब आपने कहा था कि हर साल दो करोड़ नौकरियां देंगे। वह दो करोड़ नौकरियां 2014 से चलकर हर साल से 2022 में 10 लाख तक पहुंच गई हैं। यानी देश के नौजवान के इतने साल आपके झूठे वायदों पर स्वाहा हो चुके हैं। और शायद आप इनको लिंक करेंगे तब आपको समझ आएगा कि जब आज का नौजवान सड़क पर उतरता है तो उसे इतना गुस्सा क्यों है और उसका गुस्सा इतना जायज क्यों है, क्योंकि 2014 से लेकर आज तक आप लगातार उसे ठगते आ रहे हैं मिस्टर पीएम। इसीलिए देश का नौजवान आपसे जवाब मांग रहा है। अब आप देखिए कि जवाब तो नहीं मिल रहा, लेकिन जो हमारी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज हैं उनके पक्ष में, Agniveer के पक्ष में जो ज्ञान परोस रही हैं, जो नफरत परोस रही हैं, जो आपको स्क्रीन पे शॉर्ट्स दिखाई दे रहे हैं, वह बता रहे हैं कि Agniveer के पीछे दरअसल असली मकसद क्या है, देश को किस तरह से नफरती एजेंडे पर आगे बढ़ाने के लिए हमारे आपके पैसे से हर साल हजारों की तादाद में जो सैनिक भर्ती होंगे वह चार साल बाद कहां और किसकी सेवा करेंगे, इसका संकेत यह चंद व्हाट्सएप संदेश दे रहे हैं जो बड़े पैमाने पर पूरे देश में प्रचारित प्रसारित हो रहे हैं। ये साफ-साफ कह रहे हैं कि हमें इस देश को इजराइल बनाना है। वह बता रहे हैं कि इजराइल में तो फ्री सर्विस है, यहां पर Modi जी बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार तो दे रहे हैं और इसमें से काटने के बाद जब चार साल बाद आप बाहर निकलेंगे तो कुछ लाख आपके हाथ में होंगे। और उससे भी बढ़कर ये साफ बता रहे हैं कि चार साल बाद जब ये सड़क पर आएंगे तब देश में विधर्मियों के खिलाफ जंग छेड़ेंगे। तो Modi जी, आप जो देश के नौजवानों के भविष्य के साथ इतने बड़े पैमाने पर खिलवाड़ कर रहे हैं, जो उन्माद आप पैदा करना चाहते हैं, उसके लिए जो आपने सेना का रास्ता लिया है, वह आज की तारीख तक देश के छात्रों और नौजवानों को स्वीकार नहीं है। और यही वजह है कि बड़े पैमाने पर पूरे देश में छात्र विरोध में उतरे हैं। bharat bandh कह रहे हैं, bihar bandh कर रहे हैं, अन्य राज्यों में उतर रहे हैं, क्योंकि उन्हें एक बात बहुत साफ लग रही है कि अगर वह आज अपने भविष्य के लिए सड़क पर नहीं उतरे तो कल आप उन्हें सिर्फ सिक्योरिटी गार्ड, प्लम्बर या ना जाने किस तरह की उन्मादी भीड़ में तब्दील कर देंगे। और शायद सबसे बड़ी बात यह है कि देश की राजधानी में जब छात्र विरोध में उतरते हैं, जो स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है इस समय, किस तरह से उनके साथ अपराधियों जैसा व्यवहार किया जाता है। जो महिला प्रोटेस्टर्स उतरते हैं उनके साथ मोलेस्टेशन तक क्या वो आरोप लगाती हैं कि पुलिस ने किया, और सब कुछ संसद से महज कुछ किलोमीटर दूर होता है। यानी जो संकेत पूरा माहौल बना दिया गया है Agniveer के इर्द गिर्द, वह यह है कि अगर आप नहीं मानेंगे तो हम आपको आने वाले दिनों में नौकरियों से वंचित करेंगे, अगर आप नहीं मानेंगे तो आपकी जे-, जगह जेल होगी। लेकिन शायद ऐसा करते समय Modi सरकार यह भूल गई कि जिस तरह से किसान अपने हक के लिए लड़ना जानते हैं, उसी तरह से देश का जो नौजवान है, जो पूरी दुनिया में बहुत बड़े पैमाने पर किसी भी तरह के जुल्म के खिलाफ खड़े होना, लड़ना नहीं छोड़ता, वैसे ही भारत का नौजवान आपसे सवाल पूछ रहा है। और Modi जी तमाम फोटोशूट के बाद भी आप उनके सवालों के घेरे में बने हुए हैं, बने रहेंगे। और शायद भारतीय लोकतंत्र को जो लोग बचाना चाहते हैं वे सब चाहेंगे कि ये सवाल बहुत तेजी से उठें। शुक्रिया।